आज हम लोग इस वीडियों बात करने वाले आपके ohms log के बारे में कि ohms log होता क्या है तो चलिए समझते है ohms log को देखिए ohms के द्वारा यहाँ बताया गया था जब भी हम लोग किसी conductor में electric current flow करवाते हैं तो वो directly proportional होता है किसके voltage के लेकिन उसके लिए उन्होंने condition बोला था कि उस conductor का temperature constant रहना चाहिए तब ही आपका electric current directly proportional होगा किसके voltage के सपोज हम लोग उस conductor का temperature increase कर देते हैं तब क्या होगा कि उसमें electric current का amount भी increase कर जाएगा तो वहाँ पर ohms log applicable नहीं होगा ठीक है तो यहाँ पर इस ohms log के according हम लोग क्या देखेते हैं कि V जो होता है directly proportional होता है किसके I के voltage directly proportional to electric current देखे proportionality sign जब हटा तो उसके जगा पर R आया तो V बराबर RI इसको हम लोग arrange करेंगे तो V बराबर IR यहाँ पर क्या था proportionality constant सा जिसे हम लोग resistance भी बोलते हैं